दिल्ली सरकार में मंत्री और Aam Aadmi Party के वरिष्ठ नेता रहे कैलाश गहलोत ने अचानक सबको झटका देते हुए पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से अपना इस्तीफा दे दिया है। कैलाश गहलोत दिल्ली सरकार में परिवहन मंत्री रहे हैं। अपने इस्तीफे में उन्होंने पार्टी प्रमुख Arvind Kejriwal को संबोधित करते हुए लिखा कि मैं आपको सबसे पहले एक विधायक और एक मंत्री के रूप में दिल्ली के लोगों की सेवा करने और उनका प्रतिनिधित्व करने का सम्मान देने के लिए ईमानदारी से धन्यवाद देना चाहता हूं। हालांकि साथ ही मैं ये भी कहना चाहता हूं कि Aam Aadmi Party के सामने गंभीर चुनौतियां हैं। अंदरूनी चुनौतियां उन मूल्यों तक जो हमें एक साथ लाए थे। राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं लोगों के प्रति हमारी प्रतिबद्धता से आगे निकल गई हैं, जिससे कई वादे अधूरे रह गए हैं। कैलाश गहलोत ने उदाहरण देते हुए लिखा, यमुना को हमने स्वच्छ नदी में बदलने का वादा किया था, लेकिन कभी ऐसा नहीं कर पाए। अब यमुना नदी शायद पहले से भी अधिक प्रदूषित हो गई है। इसके अलावा अब शीश महल जैसे कई शर्मनाक और अजीब विवाद हैं, जो अब सभी को संदेह में डाल रहे हैं कि क्या हम अभी भी आम आदमी होने पर विश्वास करते हैं। एक और दुख की बात रही कि लोगों के अधिकारों के लिए लड़ने के बजाय हम केवल अपने स्वयं के राजनीतिक एजेंडे के लिए लड़ रहे हैं। अब ये स्पष्ट है कि अगर दिल्ली सरकार अपना अधिकांश समय केंद्र से लड़ने में बिताती है तो दिल्ली का वास्तविक विकास नहीं हो सकता। कैलाश गहलोत ने आगे लिखा कि मैंने अपने राजनीतिक यात्रा दिल्ली के लोगों की सेवा करने की प्रतिबद्धता के साथ शुरू की थी और मैं इसे जारी रखना चाहूंगा। यही कारण है कि मेरे पास आपसे अलग होने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा है और इसी वजह से मैं Aam Aadmi Party से इस्तीफा दे रहा हूं। मैं आपके स्वास्थ्य और भविष्य के लिए शुभकामनाएं देता हूं। मैं इस यात्रा के दौरान अपनी पार्टी के सभी सहयोगियों और शुभचिंतकों को उनकी शुभकामनाओं और दयालुता के लिए धन्यवाद देता हूं। उनके इस इस्तीफे पर आप नेता प्रियंका कक्कड़ ने बीजेपी पर आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि चुनाव चल रहे हैं और बीजेपी के गंदे षड्यंत्र चल रहे हैं। ईडी सीबीआई सक्रिय हो चुकी है। कैलाश गहलोत के ऊपर भी काफी ईडी और IT के मामले चल रहे हैं। उनके परिवार पर भी कई मामले दर्ज हैं। प्रियंका कक्कड़ ने कहा कि कैलाश गहलोत के सामने ऐसे हालात बनाए गए हैं कि उन्होंने जेल के संघर्ष से बेहतर बीजेपी में शामिल होना ठीक समझा।
देखिए, चुनाव चल रहे हैं और भाजपा के गंदे गंदे षड्यंत्र शुरू हो चुके हैं। ईडी और सीबीआई उनके एलाइज एक्टिव हो चुके हैं। कैलाश गहलोत जी के भी ऊपर काफी ईडी और इनकम टैक्स के मामले चल रहे थे, उनके परिवार के ऊपर भी चल रहे थे, तो उन्होंने जेल की स्ट्रगल से बेहतर भाजपा ज्वाइन करना बेहतर समझा।
वहीं बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने कहा कि जिस तरह से Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind Kejriwal का चाल चलन है, दिल्ली के लोगों के जीवन को उन्होंने जिस तरह से नारकीय बना रखा है, हो सकता है कि उनके साथ रहने वाले बहुत सारे लोगों के विचार अब उनसे मेल ना खाते हों। शायद इसी के चलते उन्होंने पार्टी को गुड बाय बोलना मुनासिब समझा।
हैरानी हूँ, मगर जिस प्रकार से Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind Kejriwal का चाल चलन, दिल्ली के लोगों को जिस तरह से उन्होंने जीवन नारकीय बनाया है, जहरीला हवा, प्रदूषित पानी, प्रदूषित जमुना जी, तो हो सकता है कि उनके साथ रहने वाले बहुत सारे लोग अब उनसे अपना विचार नहीं मेल खाते हैं। तो कैलाश गहलोत ने अगर आज किनारा कर लिया तो मुझे बहुत आश्चर्य नहीं है। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं कैलाश गहलोत Arvind Kejriwal के उस पाप नगरी में अपने को अब नहीं रखना चाहते हैं।
कैलाश गहलोत ने जो पत्र लिखा है उसमें स्पेसिफिक तौर पर कहा कि यमुना की सफाई नहीं हो पाई, उससे मैं Aam Aadmi Party एक पॉलिटिकल वेंडेटा रहेगी, पॉलिटिकल एक्शंस हो रहे, लोगों के लिए लड़ने की बजाय पॉलिटिकल कर रहे, शीश महल का भी जिक्र किया।
हाँ, यही तो Aam Aadmi Party के पाप हैं। आपके पाप में यमुना जी की खराब स्थिति, वादा करना कि हम तो जी दो कमरे के घर में रह सकते हैं लेकिन शीश महल बना लेना, तो इसी पाप में जो भी जिसके भी मन में अच्छाई होगी वो तो नहीं रह पाएगा। फाइनली कैलाश गहलोत का ये डिसीजन आया है। अभी डिटेल मुझे पता नहीं है क्या है कैसे है, मगर मुझे लगता है कि Arvind Kejriwal के साथ अब कोई भी जिसके अंदर थोड़ा भी अच्छाई होगी वो रहना नहीं चाहेगा।